नमस्कार, आप देख रहे हैं India News Rajasthan. मैं हूं आपके साथ आयुष शतरांश। चलिए इस बुलेटिन की शुरुआत बड़ी खबर के साथ करते हैं। बड़ी जानकारी है, kota के Shivjyoti convent English medium school में कक्षा दो की एक पुस्तक को लेकर के विवाद हो गया है। इस किताब में शामिल कैरेक्टर्स के मुस्लिम शब्दों को लेकर बजरंग दल ने शिक्षा के इस्लामीकरण पर आपत्ति जताई और शिक्षा विभाग को इसकी शिकायत की है। दरअसल किताब के एक अध्याय में सवाल पूछा गया है कि आप घर की भाषा में पेरेंट्स को क्या बुलाते हैं। जवाब में लिखा है आ, अम्मी और अब्बू। अब बजरंग दल का कहना है कि उनके पास परिजनों ने नाराजगी जताते हुए ये शिकायत दी है कि किसी भी अभिभावक ने कोई मामला दर्ज नहीं करवाया है। फिलहाल बजरंग दल की आपत्ति पर शिक्षा विभाग के डिप्टी सेक्रेटरी ने शिकायत रिसीव कर ली है और इस किताब को प्रतिबंधित करने की मांग की गई है।
एक किताब के बारे में प्रकरण आज संज्ञान में लाया गया है, परंतु किसी प्रकार की शिकायत कार्यालय को प्राप्त नहीं हुई है अभी तक। शिकायत प्राप्त होने के उपरांत प्रकरण की जांच करवाने के निर्देश दे दिए जाएंगे। इससे अधिक कोई जानकारी नहीं है।
विश्व हिंदू परिषद के माध्यम से पूरे देश भर में प्रांत स्तर पर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं द्वारा हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए। तो उन हेल्पलाइन नंबर पर कल आ, मेरे पास में कम से कम तीस चालीस अभिभावकों के फ़ोन आए और उन अभिभावकों ने अपनी समस्या दर्ज कराई कि हमारे बच्चे विद्यालय में जाते हैं और विद्यालय में उनको अब्बू अम्मी कहना सिखाते हैं और बिरयानी खाने के लिए उनको प्रेरित किया जाता है। मैं सुबह ही जाके मैंने भंडारी स्टेशनरी से ये किताब खरीदी जिसका नाम था गुलमोहर। तो भंडारी स्टेशनरी वाले ने बताया ये सेकंड क्लास में शिवज्योति स्कूल में चलती है। और इस किताब को जब मैंने खोल के देखा तो जैसा अभिभावक बता रहे थे बिल्कुल।
तो किताबों में जो शब्द हैं उसको लेकर के आपत्ति है और आपको बता दें कि इसको लेकर के अब विश्व हिंदू परिषद की तरफ से भी शिकायत की गई है कि इस तरह के जो कंटेंट इस किताब के अंदर शामिल किए गए हैं ये कहीं ना कहीं शिक्षा का इस्लामीकरण है, शिक्षा को इस्लामीकरण की ओर ले जा रहे हैं, ये आरोप लगाए जा रहे हैं। और गैर मुस्लिम बच्चों को भी ये Urdu क्यों सिखाई जा रही है इसको लेकर के सवाल उठाए जा रहे हैं। और इसी पर बातचीत करते हैं, हमारे साथ राजेंद्र भारद्वाज हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं। राजेंद्र, ये जो किताब है जिसको लेकर के विवाद है, तो पहले ये बताएं कि इस किताब के अंदर है क्या और क्या इसको लेकर के जो आपत्तियां उठाई जा रही हैं उसको लेकर के कोई कार्रवाई की बात कही गई है? क्योंकि अभी हम लोग सुन रहे थे ये कहा गया अधिकारियों की तरफ से कि इसको लेकर के क्योंकि पेरेंट्स ने कोई शिकायत नहीं की है, मामला क्या है, थोड़ा अपडेट करें इसको।
आयुष, अगर इस किताब की बात की जाए तो कक्षा दो के सी बी एस ई में गुलमोहर नामक जो किताब है वो चलाई जा रही है। अब इस किताब का सबसे बड़ा इशू ये है कि इसमें जो कंटेंट दिए गए हैं उन कंटेंट में Urdu के शब्दों का प्रयोग काफ़ी ज़्यादा मात्रा में किया गया है। सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे माता पिता को क्या कहा जाता है तो अम्मी और अब्बू कहा जाता है। साथ में ही आप कौन से खाने के लिए बिरयानी का इस्तेमाल किया जाए, और भी इस किताब में जो कई नाम हैं वो मुस्लिम जो नाम है उनका प्रचलन इस किताब में ज़्यादा है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि इस किताब का जो पब्लिशर है वो हैदराबाद का बताया जा रहा है और हैदराबाद से ये किताब पब्लिश होकर kota में जो संचालित विद्यालय हैं उनमें चलाई जा रही है। शिवज्योति जो स्कूल है, शिवज्योति स्कूल से पर यहाँ पर शिकायत लोगों ने दर्ज की है और अभिभावक इस मामले को लेकर काफ़ी नाराज है। अभिभावकों का ये कहना है कि बच्चे घर पे आकर, जो हिंदू बच्चे हैं वो घर पे आकर बिरयानी की डिमांड करते हैं और साथ में सबसे बड़ी बात यह है कि उपचारण के रूप में जब माता पिता को बुलाया जाता है तो अमीर अब्बू कहकर वो बुलाने का प्रयास करते हैं। तो इस तरह की जो बातें हैं वो ज़रूर यहाँ पर सामने आ रही है। बजरंग दल ने इस पर आपत्ति जताई है। बजरंग दल ने आपत्ति जताने के बाद में आज kota का जो जिला प्रशासन है वो भी हरकत में आया है।
हम्म हम्म
सूत्रों के हवाले से जो खबर है उसकी तरफ से ये हम आपको बता दें कि शिवज्योति स्कूल में आज पुलिस पहुंची है और पुलिस ने इस मामले से जुड़े सभी दस्तावेज और जो संचालक हैं उसके शायद बयान भी दर्ज किए हैं। इस तरह के मामले मामला पूरी तरह से सामने आया है। अब आयुष, इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जब हिंदुस्तान में हिंदी संस्कृति चलाई जाती है, न तो सी बी एस ई बोर्ड ये कहता है, न आर बी सी बोर्ड ये कहता है, मगर हैदराबाद में जहाँ पर ये किताब पब्लिश की जा रही है उस पब्लिश में सबसे ज़्यादा जो मुस्लिम शब्द है और Urdu शब्द है उनका जो प्रचलन इस किताब में बढ़ावा दे रहा है। तो कहीं ना कहीं जो हिंदू धर्म के लोग हैं उनको कहीं ना कहीं लगता है कि बच्चों को यहाँ पर इस्लामीकरण की ओर मोड़ा जा रहा है। बच्चों को छोटे, आप सोच सकते हैं खुद कि कक्षा एक और दो में जो बच्चे पढ़ते हैं उनको इस तरह का जो चैप्टर है वो क्यों पढ़ाया जा रहा है और इसकी ज़रूरत क्यों आन पड़ी, सबसे बड़ी बात ये है।
हम्म
अब सबसे हमने सुबह से जो स्कूल के संचालक हैं महेश गुप्ता, उनसे तीन चार बार बात करने की कोशिश करी।
हम्म हम्म
उन्होंने पहले दो बजे का टाइम दिया, फिर तीन बजे का टाइम दिया और फिर उन्होंने ये कहकर पल्ला इससे हार गया झाड़ते हुए नजर आए कि अब सोमवार को मुलाकात होगी।
हम्म
तो कहीं ना कहीं वो इस मामले को बहुत हल्के में ले रहे हैं, मगर हिंदू जो लोग हैं उनकी भावना यहाँ पर काफ़ी ठेस पहुँच रही है। और जिस स्कूल में ये किताब पढ़ाई जाती है वो सी बी एस ई का स्कूल है और सी बी एस ई का स्कूल होने के नाते जो छोटी उम्र के बच्चों को जिस तरह से इस्लामिक जो उपचारण सिखाए जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं हैरत अंगेज है। जी
हम्म हम्म लेकिन राजेंद्र, आप कह रहे हैं कि इसको लेकर के पेरेंट्स ने शिकायत की है कि वो बच्चे घर में आकर के जो इसमें लिखा हुआ है कुछ उसी तरह से बिहेव करना शुरू करते हैं, अम्मी अब्बू कहेंगे या बिरयानी की डिमांड करते हैं। लेकिन उसके बाद भी अगर प्रशासन ये कह रहा है या पुलिस ये कह रही है कि अभिभावकों की तरफ से, पेरेंट्स की तरफ से इसको लेकर के कोई कंप्लेंट नहीं है, तो फिर कंप्लेंट क्यों नहीं की जा रही है? अगर इसको लेकर के आपत्ति है तो पेरेंट्स इसको लेकर के कंप्लेंट क्यों नहीं कर रहे हैं? बजरंग दल या विश्व हिंदू परिषद को क्यों सामने आना पड़ रहा है?
कहीं ना कहीं हिंद जिस तरह की बात सामने आई है, जो बजरंग दल के प्रांतीय अध्यक्ष संयोजक हैं योगेश रेनवाल, उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि तीस से पैंतीस पेरेंट्सों की मेरे पास शिकायत आई है, क्योंकि उन्होंने एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया था, उस हेल्पलाइन नंबर के अनुसार उनके पास ये शिकायत पहुंच रही है। सबसे बड़ी बात है, जिला शिक्षा अधिकारी जिला शिक्षा अधिकारी के नोटिस में ये पूरा मामला आ चुका है। नोटिस में आने के बाद में सिर्फ वो कह रहे हैं कि मेरे पास शिकायत नहीं पहुंची है, मगर अगर आज की बात की जाए तो kota शहर में ये जो पूरा माहौल है वो पूरी तरह से गर्मा चुका है और इस मुद्दे को लेकर हिंदू जो संगठन है वो काफ़ी तरह से लामबंद होने की कोशिश भी कर रहे हैं। जिस तरह से स्कूली शिक्षा में लोगों को यहाँ पर ये सिखाया जा रहा है कि उनको मुस्लिम बनाया जाए, मगर ये कहा नहीं जा सकता, क्योंकि ये किताब में जिस तरह से पब्लिश किया गया है उस पब्लिश के अनुसार यहाँ पर उपचारण है, सिर्फ उपचारण यहाँ पर किए गए हैं।
हम्म नहीं नहीं बिल्कुल राजेंद्र, देखिए किसी को Urdu पढ़ा देने भर से वो वो इस्लामीकरण या फिर वो मुस्लिम तो नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर आप Urdu के शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो कल को हो सकता है कम्युनिटी ये कहे कि आप माता पिता मत बताइए, नहीं तो आप इनको हिंदू बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
मगर जिस तरह से हिंदू लोग हैं, जिस तरह से महिलाएं, आप साफ तौर पर।
ये सिर्फ एक भाषा है, लेकिन हाँ अगर इस पर आपत्ति है पेरेंट्स को तो फिर इसकी कंप्लेंट की जा सकती है। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए राजेंद्र और इस बातचीत के लिए। तो हालांकि।